Hello welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ टाटा पंच की Build क्वालिटी के बारे में। अब आप पूछोगे कि Build क्वालिटी क्यों? क्योंकि मैंने अपनी लास्ट कुछ वीडियोस में आपको बताया था कि ये गाड़ी पीछे जाके डायरेक्ट दीवार में लगी थी, ठीक है, और पूरी दीवार इसने छोटी जो थी वो तोड़ दी थी। तो मैं आप लोगों को सिर्फ यही दिखाना चाहता हूँ आज की वीडियो में कि टाटा पंच की Build क्वालिटी कितनी स्ट्रांग है और क्यों ये फाइव स्टार रेटेड है और कितना इसको डैमेज हुआ और कितना उस दीवार को डैमेज हुआ, आप अभी खुद देखोगे, ठीक है। और वो सीमेंटेड दीवार है, मतलब ईंटों को सीमेंट से जोड़ा गया है, तो उस पर ये पीछे टकराई थी, ठीक है। पहले अंदर जाके आपको बत, बात बता देता हूँ कि क्या है सिनेरियो, फिर पीछे की चोट दिखाता हूँ, फिर आपको दीवार दिखाता हूँ। उसी के ऊपर आज की छोटी सी वीडियो है। सो चलिए फटाफट गाड़ी के अंदर जाके बात करते हैं। हाँ जी, तो हुआ क्या था, सिनेरियो सिर्फ ऐसा है कि आ, हम लोगों ने ये गाड़ी नई नहीं ली है और जैसा कि आप लोग भी जानते हैं कि ये फर्स्ट कार है, तो ये गलती से ना हम लोगों से स्लाइड होके, मतलब ब्रेक नहीं लगा टाइम से, एकदम हो गया, और एक्सीडेंट का भी बता के नहीं होता, वो हो जाता है। तो ब्रेक नहीं लगा था और गाड़ी सीधा स्लाइड होके पीछे हो गई थी स्लोप से, जो हमारा रैंप है गाड़ी उतारने का, और सीधा पीछे जो दीवार है, छोटी एक दीवार बनाई थी बैठने के लिए, उस पर टकराई थी। और पीछे जो साइलेंसर एरिया है उसके बाहर की जो प्लास्टिक है उस पर गाड़ी हिट हुई थी। तो मैं आपको वो अभी पहले टाटा पंच की पीछे से दिखाता हूँ कि क्या सिचुएशन रही और कितना डैमेज आया, फिर मैं आपको दिखाता हूँ वहाँ पर गया वो। वैसे ही आगे भी ये गेट पे टच हुई थी, तो आगे भी आपको दिखाता हूँ डैमेज कितना हुआ है और क्या वो उस लेवल का है जिस लेवल की इसकी Build क्वालिटी की बात होती है, तो उसी के ऊपर छोटी सी वीडियो। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी का डैमेज कि गाड़ी में कितना नुकसान आया था, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ ये पीछे से लगी थी, ठीक है। तो ये देखो, तो ये आप ये देखो पीछे से, आप ये एरिया देख रहे हो, ये वाला, ये ये वो एरिया है जो दीवार पे जाके भट्ट पीछे से लगा था। और आप डैमेज देखो गाड़ी में, मतलब ऑलमोस्ट ना के बराबर है। यहाँ पे कुछ बस ये खरोच आई है, देखो ये देखो ये देखो, ये थोड़ा थोड़ा सा प्लास्टिक उखड़ा है, बट अब तक प्लास्टिक टूटा नहीं है, ठीक है। तो ये हाल है पंच के पीछे से। टाटा की Build क्वालिटी की बात होती है ना, वो यही होती है। देखो कुछ भी नहीं है, खरोच नहीं, डेंट नहीं, कुछ नहीं। क्या टूटा? ये टूटा इसका मड फ्लैप, ठीक है। ये कैसे टूटा? ये यहाँ लगा हुआ था, तो ये यहाँ लगा हुआ था, तो ये बाहर निकल गया और इसको भी कोई चोट नहीं आई है, बस इसका जो बोल्ट था यहाँ वाला वो बाहर से टूट गया, क्योंकि वो प्लास्टिक का होता है, ठीक है। वो बोल्ट टूटा तो ये भी गिर गया, वरना आप देखें तो मड फ्लैप को भी कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। और ये है पीछे से। अब मैं आपको वो दीवार दिखाता हूँ जहाँ पर ये टकराई थी।
ठीक है तो आपने जो देखा वो अभी पीछे का डैमेज था और वो था। और दोबारा आपको दिखा देता हूँ कि पूरी सीमेंट की दीवार और टाइल्स तोड़ने के बाद यहाँ ज़रा सी भी खरोच नहीं है। ऑलमोस्ट नहीं हुआ है, बस मड फ्लैप टूटा है। मड फ्लैप भी नहीं टूटा, मड फ्लैप तो ये रहा। बट इसका जो बोल्ट था ये निकल गए थे दोनों, देखो ये वाला बोल्ट टूटा बस। तो इसमें गाड़ी का तो कोई इनपुट ही नहीं है, बस एसेसरीज थी, ये लगी हुई निकली। ये भी ठीक हो जाता पर ये बोल्ट टूट गया तो उसको लगा नहीं सकते। बाकी गाड़ी को देखो आप, परफेक्टली फाइन है, फाइन। अब मैं आपको आगे का दिखाता हूँ कि आगे क्या नुकसान हुआ था। आगे ये देखो आप, ये आप स्क्रैचेस देख रहे हो, ये वाला, ये ठीक है, कुछ यहाँ पे नीचे भी है, ये तीन। तो ये जो है, जो तीन चीज़ आप देख रहे हैं, ये जो पीछे गेट लगा हुआ है ना लोहे का, और सॉरी स्टील का, ये वाला, इसका ये वाला एरिया जो है, ये ये जो पूरी स्टील की आप देख रहे हो, ये इससे रगड़ दी गई थी, because ये जो है ये इस तरफ को खुला हुआ था और हम गाड़ी को यहाँ से निकाल रहे थे, गाड़ी का डायरेक्शन सामने की तरफ था, ठीक है। तो इसमें हिट करता हुआ ये पूरी आगे तक रगड़ तक, मतलब पूरा रगड़ के गया था। और यकीन मानो दिखने में या सुनने में आसान लग रहा होगा, बट जितना लगा है उस हिसाब से एक भी डेंट आपको कहीं नहीं दिख रहा होगा। सिर्फ आपको स्क्रैचेस दिख रहे होंगे जो कि नॉर्मल है। वो तो किसके साथ क्या, अगर कोई और प्लास्टिक की होती तो अब तक तो उखड़ गया होता, बट ये फिर यहीं पे Build क्वालिटी का थोड़ा थोड़ा पता चलता है कि क्यों बोला जाता है। तो ये देख लो आप, हाँ बुरा तो लगा, ये तो इंश्योरेंस में नया लग जाएगा, वो हमने बात कर ली है, बट अभी हम ले नहीं रहे हैं। बस इतना डैमेज है इसमें उस पूरे स्टील के गेट से रगड़ने के बाद। तो यही चीज़ होती है जिसके बारे में एक्चुअली बात की जाती है कि टाटा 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 की Build क्वालिटी। तो यही रीज़न है जब आप लोग you know news सुनते हो कि क्या कहते हैं टाटा की बिल्ड, टाटा का क्या है भाई, थ्री सिलेंडर इंजन है, ये वो ये वो। भाई ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि गाड़ी आपकी सेफ़ हो, इंजन चाहे दो सिलेंडर का हो, तीन सिलेंडर का हो, आठ सौ सीसी का हो या पंद्रह सौ सीसी का हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपकी सुरक्षा सबसे ऊपर है। वाहन तो और दस ले लोगे अगर ठीक हो गए तो, ठीक है। तो यही था, आपने पीछे का डैमेज देख लिया होगा। पीछे आगे वाला तो मैं फिर भी इतना बड़ा नहीं कहूँगा, लेकिन पीछे तो भट्ट आवाज़ आई थी पीछे लगने के बाद, और एक ऐसे हिट के बाद जहाँ उसने पूरी एक सीमेंटेड दीवार, जो कि ये टाइल्स भी आपने ऊपर देखी रखी हुई, एक लंबी दीवार को तोड़ने के बाद भी गाड़ी का पीछे के एरिया में एक ज़रा से पाँच छः स्क्रैचेस और खरोच हैं। तो भाई आप समझ लो क्यों टाटा को Build क्वालिटी के लिए माना जाता है और क्यों Build क्वालिटी के हिसाब से इसकी सबसे बड़ी यूएसपी बोली जाती है। फाइव स्टार ऐसी रेटेड नहीं है। हम भी सोचते थे जब हमने यूट्यूब में देखा था कि यार ये सब तो ऐसी कहने की बातें क्या होते हैं फाइव स्टार, जब अपने घर पे महसूस हुई ना वो चीज़ तो समझ में आया कि भाई जो चॉइस हमने इस गाड़ी को लेके करी है ना इस प्राइस पे, वो कोई गाड़ी इसको मैच नहीं कर सकती सेफ्टी के कंपैरिजन में। तो बस ये एक छोटी वीडियो थी आपको समझाने के लिए कि क्यों Build टाटा की Build क्वालिटी एक्चुअली में है। मैं भी आप ही लोगों की तरह यूट्यूब पर देखता था तो समझता नहीं था, मैंने सोचता था कि यार ये ऐसी बात है, लेकिन जब अब खुद सामने हुआ तब समझ आया कि क्या ये, कितना ये गाड़ी आपको सेफ फील करवाती है जब आप इसको रोड पे चलाते हो। गलती हमेशा आपकी नहीं होती, सामने वाले की भी हो जाती है, और you know होनी तो होनी है, कोई नहीं टाल सकता, बस आप सेफ हो वो बड़ी चीज़ है। तो यही ये वीडियो थी। Thank you for watching, stay safe और जय हिंद, बाय।